जारखंड से हैं रतन जी स्वागत है आपका जी नमस्कार नमस्कार सर मेरे दो तीन सवाल से जी सर ये रसोख या रतवन्ती इनके कां कलमी सोड़ा ये किसकी चीज में फाइदा करता है और सर मैं आपकी शागिर्दी में एक सोले वरस की लड़की को तेरे पर जाई वगयरा हो गया था मुहां से वाया और मैंने उसे गोंद मोरिंगा दिया और नारियल ने पानी पीने के लिए कहा तो मैं दस दिन में एक गम सखाया हो गया त बहुत पुबारक और बच्ची को हमारी तरब से प्यार करें और सर उस लड़की के एक प्रॉब्लम आया उसे खलकलका बोमेटिंग का यह और टेंडेंसी होता था तो मैंने उसे कहा कि आप मैंने इसका यह सोलोग्राफी कराई है तो उसके गॉल ब्लैडर में 16 एंपी का स् तो कही एक नुक्सत मैंने लिख रखा है लेकिन कौन सा साथ से ज्यादा कारगर होगा यह आप मुझे बताई है और दूसरी बात सर यह तो और खास है उनके नाना एकियाथी वर्ष के उनका कमर में चोट लाए कमर डिस गया था गया था गुटने में दर्द वो चल नहीं टाओं आज मैं बार बार गली से अपने रोट के क्रॉस करता था उन्हें धरवाजे के उंचाई पर बैठा हुआ देखता था महीना दो महीना जाल भर देखता था उससे बरदात नहीं हूं मैं संपर्क किया उनसे और उन्हें काला गोन जैटून का सिर का हा बिदे और समान लाते हुगे, उनका सबसे बड़ी ख्वाइश थी है कि हम समान लाएं, बजार क्यों नहीं जा पाते हैं। और मैं देखता हूँ, मुझे कितनी खुशी होती है सर, आपके प्रपीब तो क्या बोलें, क्या स्रधा से मने सर जुग जाता है। बहुत शुक्रिया, और कोई भी सवाल है आपका? उस में डाक्टर के पास जाता था, तो डाक्टर अब आख हो करके यह जुझुझुझी क्या होता है, वो आख हो कि सिर्फ देखते थे मुझे, और मैं कम होगा हूँ, उसके बाद में जौग जोएं किया, जौग के बर्दवान किया, बर्दवान में डेडिकल इसका बहुत पूरों के वहाँ यह सब लिखाया कुछ नहीं, और फिर पांस साथ बरस पहले, अब मैं कहा नहीं सकता हूँ, कि मैंने कितना धर्द सहाय, शुटियता है, श्यांसेट बरस और चौदा बरस का उठा जब मैं सहा था, और अब मैं सिड़ी पर आराम सिड़ी पर, अगर अग सबस्क्राइब हो करके एक सीड़ी से दूसरे पर लगता था, फिर उसी पर दूसरे पर पर लगता था, और तब मैं उतरता था, शुटिये चाहिए, जिंदे की गुजारा हूँ मैं, और अभी मैं सब से चड़ जाता हूँ, और फट से उतर जाता हूँ, लेकिन आपका, मै मैं उसी समय और करूगा जब मैं खूद अपने तरीके से वालखी मार के जमीन पर बैठना शुरू कर दूगा सर तब मैं आपके लिए जो आपको कहना पड़ेगा मैं मैं वो करूँगा आपके सम्मान में देखिए बहुत सम्मानी हैं आप और देखिए आप रेलवे से रिटायर हैं आप से कई बार बात हो चुकी है और आप जो सेवा कर रहे हैं लोगों की कि एक आदमी जो घर पर बैठा रहता था आप उन्हें देखते थे आज वो सबजी लाने लगे बजार जाने लगे किस कद को आपको समान करते होंगे और कितनी दौाय देते होंगे और जितनी दौाय आप मुझे देते होंगे उससे भी ज्यादा क्योंकि आप ने उसको सहा है तकलीफ को और आपकी तकलीफ मैं महसूस कर सकता हूं तो देखिए जो भगवान इतना कर सकता है कि आप फटा फट चलन लगे, नीचे उतरने लगे, जो एक सीड़ी पर दो बार पैर रखके उपर चड़ता था, पहले इस सीड़ी पर एक पैर रखा, पिर दूसरा रखा, तो वो भगवान आपको पूरा ठीक भी कर सकता, मैं कोई दावा नहीं करता, लेकिन मेरे नुष्खे जात जो बताता हूं, मैं सिर्फ इस वेज़े से नहीं बताता कि आप ठीक हो जाएं, मैं ऐसे ही लोगों से पिरसन रहता हूं, जो नुष्खे जात को आगे बढ़ाते हैं, आप मेरे लिए बहुत कीमती हैं, मैं बता नहीं सकता, आप कितने कीमती हैं, और मेरा नुष्खा पहुंचाना आप तक आपका दूसरों तक, अगर ऐसे ही सारे लोग हो जाएं तो ये संसार, भारत, हिंदुस्तान, रोग मुक्त हो जाएं, बहुत लोग तकलीव में हैं, जैसे आपने तो एक आदमी को देखा है, हर घर में एक ऐसा आदमी बैठा है, जो चल नहीं सकता है, हर घर में कोई ऐसा रोगी बैठा है, जिसे आपकी जड़ूत है, और आप अपनी बकिया जिन्दगी सेवा में लगा दी है आपने, आपको भगवान बहुत पहबत करता होगा, और लिकित जिसको भी आप ने दवा दी, आपकी नियत अच्छी, नियत के बगएर नहीं होता कुछ भी, भगवा हाल से, हमारे चेहरे से, हमारी लंबाई, हमारी कुछूरती कोई हैं हमारा जो करेक्टर है, बस वो उसको पसंदे, अच्छा है तो वो अच्छा है उसकी नजर में, हमार साथ जुड़े रहें और ऐसी लोगों को फाइदा पहुचाते रहें, मुझे बहुत अच्छा लगत है, जब लोग अपना फाइदा उठाकर पर दूसरे तक फाइदा पहुचाते हैं, मैं आपका बहुत सम्मान करता हूँ, आपको सलाम करता हूँ. हकीम साब रस्वन्ती और कलमी शोरा को फाइदा? अच्छा देखें, रस्वन्ती को रसौत भी कहते हैं, और रसौत एक हुए चीज है. इसका एक पेल होता है, रसौत का जिसको पानी में उबाले कर, इसका रस निकाल लिया जाता है, और वो गम को पिला दिया जाता है. तो वो जमावा होता, आपने देखाव उस पत्य उत्ते तो चिपट्टिये होते हैं, तो उसको रसौत पेता है, ये Пेट के रोगों के लिए बहुत अच्छी है और ये कब्स को भी दूर करती है और ये जॉन्डिस को भी अच्छा करती है लीवर के लिए बहुत अच्छी है दिए एक दवा इतने असर करती है इतने फायदे करती है कि हम अगर उसके बारें बोलने लगे तो पूरा घंटा चला जा किस कॉल ने लग पाई. पाई तो हम से कभी पूछे तो यह पूछे के इस रोग में फाइदा करती है क्या नहीं? इसी तरह कल्मी शौरा भी है. कल्मी शौरा हमाएं वरम दूर करता है. और पेशाब आवर है. बहुत दो चुटकी खुराक इसे जादा नहीं ले सकते काफी तेज भी होता है अकीम साब बच्ची को लेके था कि गॉल ब्लैडर में पत्री हुए अच्छा दिखिए बहुत बड़ी पत्री है आप कोशिश कर सकते वादा नहीं करता है तीन चम्मच जैतून का तेल और तीन चम्मच जैतून का सिरका दो गिलास पानी में डालके इस बच्ची को पिला दें सुबह को खाली पेट अगर पी ले और शिर तीन दिन या पांच दिन ही कोशिश करें निकलना होगा तो निकल जाएगी वरना फिर उसको ऑपरेट कराना पड़ सकता है पांच झाल को थाएगी लेकलना होगा थाहागी ही जाएगा है